भूमि बहुत ही चंचल और फुर्तीली लड़की थी, लेकिन उसके मम्मी पापा उसकी एक ही आदत से परेशान थे कि वो घंटों शौचालय में बैठी रहती थी। भूमि की मम्मी शारदा चिल्लाते हुए बोली, भूमि, मैं तो इस लड़की से परेशान हो गई। खाने में तो इतनी फुर्ती दिखाती है कि जिसकी कोई हद नहीं, लेकिन निकालने में घंटों लगा देती है। अरे जल्दी किया कर, शादी के बाद अगर वॉशरूम में इतनी देर लगाएगी तो सास जीने नहीं देगी। भूमि पसीना पोंछती हुई बाहर निकली और मुंह बनाती हुई बोली,
आप जब देखो मेरे पीछे पड़ी रहती हो, खाऊं तो भी मुश्किल और निकालूं तो भी मुश्किल। हाँ, ऐसा करो आप मुझे खाना देना ही बंद कर दो, ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी।
इस लड़की से तो भगवान ही बचाए। इसे क्या बताऊं कि तुम संडास में बैठकर बांसुरी नहीं बजाती बल्कि पटाखे फोड़ती रहती हो। एक दिन शारदा बोली, भूमि जल्दी तैयार हो जाओ, तुम्हारे पापा के कोई दोस्त अपने बेटे के लिए तुम्हें देखने आ रहे हैं। कुछ समय बाद मयंक अपने माँ-बाप के साथ उसे देखने आ गया। भूमि चाय लेकर आई। मयंक की माँ बबीता बोली,
अरे वाह, लड़की तो बड़ी खूबसूरत है, हमें तो लड़की पसंद है, हमारी तरफ से तो रिश्ता पक्का।
भूमि और उसका परिवार खुश था। उन्हें भी मयंक बहुत पसंद था। लेकिन ये क्या, भूमि के पेट में गुड़गुड़ होने लगी। वह वॉशरूम की तरफ भागी। एक घंटे बाद,
अच्छा समधन जी, अब हम चलते हैं, लेकिन जाने से पहले हमारी होने वाली बहू को एक बार और बुला दीजिए। लेकिन मुझे तो ऐसा लग रहा है जैसे वह खाना बना रही हो, कुकर सीटी दे रहा है। बहुत ही मेहनती है हमारी होने वाली बहू।
अब शारदा कैसे बताए कि कुकर सीटी नहीं दे रहा, बल्कि उनकी बेटी वॉशरूम में बैठी गोलाबारी कर रही है। खैर, इन सारी समस्याओं के रहते हुए भूमि की शादी मयंक के साथ हो गई। ससुराल जाकर यूं तो भूमि ने सब कुछ अच्छे से संभाल लिया, लेकिन ससुराल वालों को शिकायत थी कि भूमि घंटों शौचालय में बैठी रहती है। दो महीने बीत गए। एक दिन बबीता चिल्लाई,
अरे बहू जल्दी निकलो, कहीं तुम्हारी तबीयत तो खराब नहीं जो इतना समय लगा रही हो। बहुत जोर से लगी है, जल्दी निकल जाओ। मम्मी जी अभी निकलती हूँ, थोड़ा पेट खराब है। मुझे तो लगता है कि अंदर जाकर सो ही जाती हो, तभी घंटों में निकलती हो। अरे अब निकल भी जाओ, तुम्हारे ससुर जी और मयंक भी लाइन में खड़े हैं।
भूमि बाहर निकली तो सास ससुर को बाहर खड़े देख उसे बहुत शर्म आई।
एक दिन उसने सोचा कि अगर मैं पेट साफ करने में रोज ऐसे ही समय लगाती रही तो हमेशा ऐसे ही शर्मिंदा होना पड़ेगा। उसने एक तरकीब निकाली। वह चिल्लाई,
मम्मी जी, मम्मी जी, कहाँ हो आप? जल्दी इधर आइए, आपको एक बात बतानी है।
ऐसा क्या हुआ बहू, इतनी बौखलाई हुई सी क्यों लग रही हो?
मम्मी जी, मेरे यहाँ ना एक बहुत माने हुए साधु हैं, उनकी कही हुई सारी बातें सच होती हैं। आज मेरे पास उनका खुद फोन आया तो मैं हैरान हो गई।
अरे अब आगे भी कुछ बताओगी कि फोन किस लिए आया उनका?
उन्होंने मुझे बताया कि तुम्हारे घर के शौचालय में वास्तु दोष है, जिसकी वजह से घर के बड़े बुजुर्गों की जान को खतरा हो सकता है।
हाँ, अच्छा, ये कहा उन्होंने? वैसे हम लोग ये ज्योतिष वगैरह ज्यादा मानते तो नहीं हैं, फिर भी बात जान के खतरे की है तो तुम उनसे उपाय पूछ लेना।
मैंने पूछ लिया मम्मी जी, सारा कष्ट तो मेरे ही ऊपर है, उपाय भी मुझे ही करना पड़ेगा। उन्होंने कहा है कि जब भी पेट हल्का करने शौचालय में जाओ तो उसके ही कोने में बैठकर पहले मेरे बताए मंत्र का 201 बार उच्चारण करना होगा, तभी ये दोष दूर होगा।
कोई बात नहीं बहू, कल से हम सब तुम्हारे जाने से पहले ही हल्का हो लेंगे। उसके बाद तुम आराम से बैठकर जाप करना। आखिर हम लोगों की जिंदगी का सवाल है। अभी हमारी उम्र ही क्या है, अभी तो हमने अपने पोते पोती भी नहीं देखे।
मम्मी जी, आप बिल्कुल चिंता ना करें, अपने जीते जी मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगी, चाहे मुझे कितना भी कष्ट झेलना पड़े। हाँ।
भूमि बहुत खुश थी। यही तो वह चाहती थी कि शौचालय में जाने के बाद उसे कोई न टोके, नहीं तो फिर वह जल्दबाजी में हल्का नहीं हो पाती। अब तो भूमि बड़े चैन से शौचालय में बैठती और फिर आराम से हल्का होकर निकल। बहू, जो तुम्हें साधु जी ने बताया था वह ठीक से कर रही हो ना?
जी मम्मी जी, आप देखती नहीं कि मैं कितनी देर में शौचालय से निकलती हूँ। अंदर बैठे बैठे मेरा तो दम ही घुटने लगता है।
बहू, तुम कितनी अच्छी हो, हमारे लिए घंटों उस बदबू वाली जगह बैठकर मंत्र का जाप करती रहती हो। भगवान तुम्हें सारी खुशियां दे। एक दिन बबीता ने कहा, बहू तुम्हें पता है आज मेरी ननद आ रही है, बहुत दिनों में आ रही हैं, उन्हें समय ही नहीं मिलता, लेकिन जब भी आती हैं घर में रौनक आ जाती है। हाँ।
मम्मी जी, अच्छी बात है, इस बहाने मैं भी उनसे मिल लूंगी।
शाम के समय प्रेमवती बुआ आ गई। भूमि को खूब आशीष दिए। भूमि ने भी उनकी सेवा में कोई कमी नहीं छोड़ी। एक सप्ताह गुजर गया। देखा दीदी, हमारी बहू कितनी अच्छी है। बहू तो मुझे बहुत पसंद आई, लेकिन एक बात समझ नहीं आई कि भूमि शौचालय में इतनी देर तक क्यों रहती है।
अब दीदी आपसे क्या छुपाना, बहू ये सब हमारे लिए कर रही है।
तुम्हारे लिए? मैं समझी नहीं। बबीता ने उन्हें सारी बात बताई, जिसे सुनकर प्रेमवती ने कहा, भाभी वाकई तुम बहुत भोली हो। बात ये नहीं कुछ और है। तुम्हें ये जानकारी तो होनी चाहिए कि शौचालय में किसी भी तरह का कोई पूजा पाठ या मंत्रोच्चारण नहीं होता। उसके लिए शुद्ध स्थान होना चाहिए।
अरे हाँ दीदी, ये तो मैंने सोचा ही नहीं।
हो ना हो, बहू झूठ बोल रही है। अब देखना मैं सच्चाई उसी के मुंह से उगलवाऊंगी। हाँ, बस जैसा मैं कहूं तुम बहू से वैसा ही करने के लिए कहना। हाँ। दोनों ने आपस में खुसर पुसर करी और आगे की प्लानिंग तैयार हो गई। बबीता ने आवाज लगाई,
बहू जल्दी बाहर आओ, कहाँ चली गई, जल्दी आओ।
भूमि भागी हुई आई और पूछा,
क्या हुआ मम्मी जी? मेरे मायके में एक बहुत ही प्रसिद्ध महात्मा है, जो तुम्हारे वाले साधु ने कहा वही उन महात्मा ने बताया है। ये बताने के लिए वो इतनी दूर से यहाँ आए थे और अब बिना खाए पिए चले गए। उन्होंने कहा है कि बहू को 201 बार नहीं बल्कि 1000 बार मंत्र का जाप करना है और हर सोमवार शौचालय में ही सोना है। आ, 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 आप ये क्या कह रही हैं? शौचालय में सोना है और 1000 बार जाप करना है? नहीं मम्मी जी, मैं ये नहीं कर पाऊंगी। <laughs> क्या बहू, तुम्हें हमारी जान की बिल्कुल परवाह नहीं है? मम्मी जी, मैं तो आपको अपनी माँ से भी बढ़कर मानती हूँ। तो क्या तुम हमारी सलामती के लिए इतना भी नहीं कर सकती? ताज्जुब की बात तो ये है कि मेरे मायके के महात्मा और तुम्हारे यहाँ के साधु ने एक ही बात कही है। बहू, आज सोमवार ही है, शौचालय में सोने और जाप का प्रबंध कर लो। हाँ, मंत्रों का जाप जोर से होना चाहिए।
भूमि के पास बचने का कोई रास्ता नहीं बचा। वह रोते हुए बोली,
<laughs> आ, मम्मी जी, वो सब मैंने आपसे झूठ कहा था। दरअसल मेरे पेट में कब्ज रहती है, इसलिए मैं जल्दी से हल्का नहीं हो पाती, बहुत समय लग जाता है। जब सब लोग मुझे इतनी देर में शौचालय से निकलते देखते थे तो मुझे शर्म आती थी, इसलिए इस शर्म से बचने के लिए मैंने साधु का बहाना बनाया था। वो सब झूठ था मम्मी जी, ऐसा कुछ नहीं है, मुझे माफ कर दो, आगे से मैं कभी झूठ नहीं बोलूंगी।
मैं कह रही थी ना भाभी कि बहू झूठ बोल रही है। बबीता ने रोती हुई भूमि के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा,
इसमें झूठ बोलने की क्या बात थी बहू, तुम सीधे सीधे मुझे बता भी तो सकती थी। आखिर मैं माँ हूँ, अगर मैं भी ना समझूं तो कौन समझेगा।
<laughs> खैर छोड़ो, मैं आज ही तुम्हें पेट के डॉक्टर के पास लेकर चलती हूँ।
उसके बाद बबीता भूमि को अस्पताल ले गई और फिर उनकी कब्ज वाली बहू ठीक हो गई। अरुण और अमिता पार्क में मिले। दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं। अमिता बोली,
तरुण, अब कब तक हम छुप छुप के मिलते रहेंगे? मुझे तुम्हारे बिना कहीं कुछ भी अच्छा नहीं लगता। अब जल्दी से मुझसे शादी कर लो।
अमिता, बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई है। मेरी तो समझ में नहीं आता मैं क्या करूं।
तुम्हारा मुंह उदास मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तुम तो खुश ही अच्छे लगते हो। क्यों, क्या हुआ तुम्हें?
मेरी बहन की शादी होने वाली है, लेकिन मेरे पास एक पैसा नहीं है। घर वाले जिद कर रहे हैं कि मैं शादी कर लूं। उनसे जो दहेज में रुपया मिलेगा उससे मैं अपनी बहन की शादी कर दूं।
छी छी, हद हो गई कमीनेपन की। तुम्हारी सोच कितनी घटिया है। तुम तो नखास खाने में बिकने वाले जानवरों की तरह अपनी बोली लगवाने वाले हो।
ये क्या बकवास कर रही हो तुम?
यह बकवास नहीं है, सच्चाई है कि तुम पैसों के लिए और किसी से शादी करना चाहते हो और मुझे छोड़ना चाहते हो। क्या इसका मतलब यह हुआ कि तुम्हें मुझसे प्यार नहीं है?
मुझे तुमसे बहुत प्यार है अमिता, मैं तुम्हारे लिए अपनी जान भी दे सकता हूँ, लेकिन बहन की शादी करने के लिए पैसे चाहिए होंगे, वो बातों से नहीं मिलेंगे। बताओ मैं क्या करूं, तुम ही बताओ।
तो इतने ज्यादा रुपए तुम्हें कोई दहेज में क्यों देगा कि उससे तुम अपनी बहन की शादी कर सको?
क्योंकि वो एक अंधी लड़की है।
ओ my God, तुम अपनी बहन की शादी के लिए अपनी जिंदगी बर्बाद कर लोगे?
कौन साला अपनी जिंदगी बर्बाद करेगा, बल्कि शादी के बाद मेरी जिंदगी तो पहले से ज्यादा अच्छी हो जाएगी। तुम्हें नहीं पता है कि मेरे मन में क्या प्लान चल रहा है।
तुम बताओगे तभी तो पता चलेगा।
मैं उस अंधी लड़की से शादी कर लूंगा, उसके दहेज से अपनी बहन की शादी कर दूंगा। वो अपने माँ बाप की इकलौती बेटी है, उसकी संपत्ति भी मेरी हो जाएगी। मैं तुमसे प्यार करता हूं और तुमसे ही प्यार करता रहूंगा, और उसे बेवफा बता दूंगा और तुमसे शादी कर लूंगा।
यह तो बहुत अच्छी प्लानिंग है।
वह खुशी के मारे अरुण के गले लग गई। अरुण ने अंधी लड़की अनिका से शादी कर ली। आज रात में उसकी सुहागरात थी।
अनिका, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैंने दवा खाई है, इसलिए नींद आ रही है। तुम बेड पर सो जाओ, मैं फर्श पर सो जाता हूँ, कल सवेरे बात करूंगा।
नहीं नहीं, आप बेड पर सो जाओ, मैं फर्श पर सो जाती हूँ।
अनिका भोली भाली थी, उसे अरुण की मक्कारी के बारे में कुछ भी पता नहीं था। उसी समय अरुण ने अमिता को फोन करके मिलने के लिए बुला लिया।
वह अरुण के पास उसके बेड पर आ गई। दोनों एक दूसरे से ऐसे लिपट गए जैसे बरसों के बाद मिले हों।
बेबी, मैंने अपना वादा निभा दिया। I love you so much. अब मुझे एक प्यारा सा किस दो।
तुम बहुत नॉटी हो जान।
फर्श पर लेटी अनिका को नींद नहीं आ रही थी। उसने दोनों की आहट को सुनकर कहा,
कौन कौन है वहां?
अनिका की आवाज सुनकर दोनों चौंक कर अलग हो गए और अरुण बोला,
क्या पागल हो तुम? यहां तो कोई नहीं है।
लेकिन मुझे तो किसी लड़की की आवाज़ सुनाई दे रही थी।
तो क्या मैं झूठ बोल रहा हूं? तुम्हारे कहने का मतलब क्या है कि मुझसे मिलने के लिए कोई लड़की आई है? अपना गंदा दिमाग लेकर दूरी रहो मुझसे, बात मत करो मुझसे।
अ, मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई।
फिलहाल अब मुझसे बात मत करना। मुझे तो लगता है कि तुम गलत नेचर की हो, तभी ऐसा सोचती हो। तुम आंख से ही अंधी नहीं हो, बल्कि मन से भी अंधी हो।
अनिका इतनी फटकार सुनकर चुपचाप आंसू बहाने लगी। फिर पूरी रात भर अमिता और अरुण रंगरेलियां मनाते रहे। अंधेरे में अमिता चुपके से चली गई। अब यही उनका रोज का नियम बन गया। अनिका से गुस्सा होने और तबीयत खराब होने का बहाना बनाकर अरुण अनिका से बोलता तक नहीं था, लेकिन अंधे लोगों की छठी इंद्री एक्टिव होती है। उसे शक हो गया कि कुछ गड़बड़ है। एक दिन जैसे ही अमिता कमरे में आई, अरुण और अमिता दोनों ही एक दूसरे के आगोश में समा गए। ठीक उसी समय अनिका कमरे में आई और उसने उन दोनों को पकड़ लिया।
अब आप बताइए कि यह लड़की नहीं है तो कौन है?
अरुण की पोल पट्टी खुल गई, इसलिए वह बहुत नाराज हो गया। वह अपने बचने की तरकीब सोचने लगा। अचानक अरुण ने अनिका को धक्का दिया। अनिका दूर जा गिरी। उसके बहुत चोट लग गई। सिर से तेजी से खून बहने लगा।
अमिता, तुम यहां से जाओ, बाकी मामला मैं संभालूंगा।
ठीक है, अपना ध्यान रखना।
अनिका को ये सब महसूस कर बहुत बुरा लगा। वह रोती रही और कहने लगी,
हे भगवान, अब मैं क्या करूं? अपने मायके चली जाऊं या यहीं रहूं?
फिर उसने अपने मन में सोचा,
नहीं, मैं अगर मायके में जाऊंगी तो सबको ये सब जानकर बहुत दुख होगा। अब मैं ही अरुण को रास्ते पर लाने की सोचूंगी।
अनिका के सिर से खून बहता हुआ देखकर अरुण घबरा गया। उसने अनिका को हॉस्पिटल पहुंचाया। अनिका को नींद का इंजेक्शन लगवा दिया गया। सवेरे अनिका की जैसे ही आंख खुली, वह खुशी से चीख पड़ी।
यह क्या मुझे दिखाई दे रहा है? यह चमत्कार कैसे हुआ डॉक्टर?
यह बात सुनकर डॉक्टर भी चौंक पड़ा और मुस्कुराते हुए कहा,
बेटा, तुम जन्म से अंधी नहीं थी। क्या कभी तुम्हारी चोट लगी है?
हाँ, मुझे बचपन में चोट लगी थी।
बस वहीं से तुम्हारी नसों में ब्लड का हल्का सा थक्का जमा हुआ था, लेकिन अब चोट लगने से वो दूर हो गया, इसलिए तुम्हारी आंखों की रोशनी वापस आ गई है। ऐसे केसेस में ऐसा होता है कि जैसे चोट लगने से रोशनी जाती है, वैसे ही चोट लगने से वापस भी आ सकती है। यही चमत्कार तुम्हारे साथ हुआ है।
लेकिन डॉक्टर साहब प्लीज किसी को बताना मत कि मेरी आंखों की रोशनी वापस आ गई है।
क्यों?
क्योंकि मेरे हस्बैंड बहके हुए हैं, उनको रास्ते पर लाना है।
मेरी शुभकामनाएं तुम्हारे साथ हैं।
अनिका घर वापस आ गई। वह अब भी अंधे की एक्टिंग करती थी। अनिका अब मोबाइल से खूब फोटो क्लिक करती और वीडियो बनाती थी। अनिका को एक बात का पता चला जिससे वह बहुत चौंक गई। अरुण की गर्लफ्रेंड अमिता किसी सौरभ नाम के लड़के से प्यार करती थी। रात में अनिका अरुण से मिलने आई। अरुण बाथरूम में गया था, तभी अमिता ने सौरभ को कॉल की और बोली,
हेलो सौरभ, मैं आधे घंटे के बाद कॉल करूंगी, तब तुम पिछले वाले गेट पर आ जाना। इतने दिनों में मैंने सब पता लगा लिया है कि कैश और ज्वेलरी सेफ में कहाँ पर रखी है। मैंने अरुण की चाय में नींद की गोली मिलाकर पिला दी है। बस कुछ देर की बात है, फिर हम लोग यहाँ से फरार हो जाएंगे और शादी कर लेंगे। हम दोनों ने मिलकर अच्छा मुर्गा फंसाया था, काफी लंबी रकम हाथ लगेगी। ये अंधी किसी काम की नहीं है।
अनिका ने अपने अंकल के दोस्त इंस्पेक्टर भास्कर को सूचना दे दी। आधे घंटे के बाद वहां एक पुलिस की जीप आकर रुकी। इंस्पेक्टर भास्कर ने कैश, ज्वेलरी की पोटली सहित अमिता और सौरभ को गिरफ्तार किया। अरुण के मम्मी पापा हैरान थे, उन्हें कुछ पता ही नहीं था। सुबह जब अरुण की आंख खुली तो उसे सब पता चला।
अनिका, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें धोखा दे रहा था। उसका बदला भगवान मुझसे ले रहे थे। अब मैं तुम्हें कभी धोखा नहीं दूंगा।
अरुण की आंखों में पछतावे के आंसू थे। उसने अनिका को पहली बार बड़े प्यार से गले लगाया। अनिका ने उसे माफ कर दिया और बोली,
एक खुशखबरी भी है आपके लिए, मेरी आंखें ठीक हो गई हैं।
ये तो बहुत बड़ा सरप्राइज और खुशी है, लेकिन अगर तुम ठीक नहीं भी होती तब भी मैं तुम्ही को प्यार करता, क्योंकि तुम तो हो ही प्यार के काबिल।
अरुण खुश होकर बोला। उसने अनिका के माथे पर प्यार से किस कर लिया। अनिका मुस्कुराने लगी।